हम इस चैनल के ऊपर savings और investment की बहुत बात करते हैं, लेकिन एक फैक्ट ये भी है कि अगर इनकम ही नहीं होगी तो सेविंग और investment क्या खाक होगी। जब हम बात करते हैं कि अर्ली डेज से investment करनी चाहिए, सेविंग करनी चाहिए, तो उसका रीज़न क्या होता है? मेरे ख्याल से उसके दो रीज़न होते हैं। एक रीज़न ये कि कंपाउंडिंग इफेक्ट आता है, यानी कि अगर आप लेट से ट्वेंटी ईयर्स के अंदर जो सेविंग और investment स्टार्ट करेंगे और जो थर्टी ईयर्स के अंदर investment और सेविंग स्टार्ट करेंगे, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। अगर आपको रियलाइजेशन बीस साल की एज में हो गई है कि सेविंग और investment स्टार्ट करनी है तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपने तीस साल की एज में जाके की तो जाहिर सी बात है कंपाउंडिंग जो मैंने इस पर मल्टीपल वीडियोस बनाई हुई है कि उसका क्या मसला आ सकता है तीस साल की एज में, फिर आपको किस लेवल के ऊपर investment करनी पड़ेगी जो कि आपको बीस साल के अंदर नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन अगेन इनकम तो होगी ना, इनकम के बगैर तो आप ये नहीं कर सकते। और दूसरा पॉइंट ये है कि आपको जब छोटी एज में स्टार्ट करते हैं investment और सेविंग करना तो आपको एक्सपीरियंसेस मिल रहे होते हैं, तो आप जो अपना गलतियां भी करेंगे तो वो छोटे अमाउंट से करेंगे, छोटी एज में करेंगे, तो आपके पास उसको कवर करने के लिए टाइम ज़्यादा होगा। तो ये दो मेन रीजंस हैं आपको जल्दी सेविंग और investment स्टार्ट करने की। लेकिन एट द सेम टाइम ये ज़रूरी है कि आप डेफिनेटली इनकम जनरेट कर रहे हो। इनकम जनरेट जब तक नहीं होगी तो सेविंग investment का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं उसकी एग्जाम्पल आपको देता हूँ।
Sorry for the break in the video, लेकिन मैंने कहा आपको बता दूं कि जो न्यूज़ लेटर्स मैं निकालता हूं, अब से मेरी ट्राई है कि मैं जो न्यूज़ लेटर के अंदर टॉपिक बताऊं वो फ्यूचर की वीडियोस के बारे में हो। तो अगर आप न्यूज़ लेटर पे सब्सक्राइब होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आगे वीडियोस कौन सी आने वाली हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें न्यूज़ लेटर को, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। इसके अलावा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी कर दें वीडियो को। Let's get back to the
देखें एग्जाम्पल में ये देखते हैं कि फ़र्ज़ करें आपके पास बीस हज़ार रुपये हैं, आप बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं दस परसेंट के हिसाब से पाँच साल के लिए। जब आप दस परसेंट के हिसाब से बीस हज़ार रुपये पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको मिलेंगे बत्तीस हज़ार दो सौ रुपये, तकरीबन कोई बत्तीस हज़ार दो सौ रुपये मिलेंगे। आ, इसी चीज़ को जब आप दस हज़ार रुपये आपके पास हों और वो आप करें इन्वेस्ट लेट से बीस परसेंट से, और बीस परसेंट से जब आप इन्वेस्ट करेंगे उसको पाँच साल के लिए तो आपके वो बनेंगे तकरीबन कोई चौबीस हज़ार आठ सौ रुपये। और इसी तरह से अगर आप चालीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं for that period of five years, लेकिन सिर्फ पाँच परसेंट की रेट से आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको वो मिलेंगे फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज़। तो आप उसको इसके अंदर फ़र्क देख सकते हैं कि आपके पैसे तो बढ़ रहे हैं लेकिन आपके जो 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 रेट है आपका वो कम लग रहा है, लेकिन उससे आपके पैसे उसी को ज़्यादा मिल रहे हैं जिसमें इनिशियल investment ज़्यादा है। तो अब आप ये देखें कि बीस परसेंट इतना आसान नहीं होता किसी के लिए भी रिटर्न लेना। आप स्टॉक मार्केट के अंदर देखें, अगर एवरेज कर लेना तो बीस परसेंट किसी को रिटर्न मिल रहा है तो उसके साथ उसको शायद नुकसान भी उसी तरह से हो रहा हो। तो आपको ये देखना है कि आपका फ़ायदा कितने में हो रहा है, एवरेज आउट कितने में हो रहा है। हो सकता है कुछ लोगों को बीस परसेंट का फ़ायदा होता हो, लेकिन हो सकता है हर साल का ना होता हो। आ, हो सकता है किसी को पच्चीस साल पच्चीस परसेंट हो जाता हो किसी एक साल में, किसी को बीस परसेंट उसी साल अगले साल में हो जाता हो, उससे अगले साल में दस परसेंट का होता हो या नहीं होता हो। तो ये एवरेज आउट होकर लेट से अगर वो बीस परसेंट ले भी रहा है, कितनी मेहनत करनी पड़ रही है उसको, कितनी एक्टिवली पार्टिसिपेट करना है स्टॉक मार्केट के अंदर, तब जाके वो बीस परसेंट ले रहा है। लेकिन अगर एक बंदा जो नॉर्मल अपनी इनकम से, जो कि उसकी चाहे वो जॉब से आ रही हो, चाहे वो बिजनेस से आ रही हो, चाहे वो लेट से फ्रीलांसिंग काम कर रहा हो या कुछ भी कर रहा हो, उसकी investment अगर कहीं और से आ रही है और वो पैसिवली उसको इन्वेस्ट कर रहा है बगैर ये सोचे समझे कि उसको बहुत ज़्यादा रिटर्न चाहिए, लेकिन उसको सिर्फ लेट से He is happy with let's say ten percent return, और वो उस बंदे से जो बीस परसेंट रिटर्न ले रहा है लेकिन उससे कमा ज़्यादा रहा है। जब वो कमाएगा ज़्यादा तो जाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करेगा, और जब इन्वेस्ट ज़्यादा करेगा तो उसको ऑल्दो के रेट ऑफ रिटर्न कम है, लेकिन उसकी वजह से रेट ऑफ रिटर्न कम होने की बावजूद उसको जो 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 इफेक्ट होगा वो ज़्यादा होगा। यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से जो जो दस हज़ार रुपये बीस परसेंट से इन्वेस्ट हो रहा है और जो बीस हज़ार रुपये दस परसेंट से इन्वेस्ट हो रहा है उसमें किसका फ़ायदा हो रहा है। ऑफकोर्स जिसके पास ज़्यादा पैसे हैं इनिशियली उसका फ़ायदा हो रहा है। इसमें मैं ये बात नेगेट नहीं कर रहा कि ज़रा सा भी परसेंटेज बढ़ती है प्रॉफिट रेट की तो आपको एक बड़ा इफेक्ट नज़र आता है, लेकिन अभी हम बात करें कमाने की। अब आप ये देखें कि जो स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं अगर इतने ही वो परफेक्ट हैं अपनी चीज़ के अंदर तो वो क्यों नहीं सिर्फ अपने पैसे ही लगाते, दूसरों से पैसे मांगने की क्या ज़रूरत है। वो अपने पैसे लगाएं और उसी को मल्टीप्लाई करते रहें और वो उसी उनको ज़रूरत ही नहीं कि दूसरों से हेडेक भी लें बातें करने का। पॉइंट ये होता है कि वो अपनी अपना काम कर रहे हैं और काम यह है कि दूसरों से पैसे लेके उनके पैसे लगाना, अपने पैसे नहीं लगाना, उनके पैसे लगाना, उनके पैसों पे बैटिंग करना और फिर उनको डेफिनेटली अगर उनको फ़ायदा होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता है तो उनका नुकसान नहीं होगा, उसके अंदर उनको अपना कमीशन मिल रहा है। तो ये होता है पैसा कमाना बेसिकली। जो चीज़ इन्वेस्टमेंट के अंदर होती है वो आप अपने एक्स्ट्रा पैसों से कर रहे होते हैं, इन्वेस्टमेंट हमेशा एक्स्ट्रा पैसों से होती है। तो आप कभी भी ये ना समझें कि अपने पैसों को डबल कर लेंगे एक साल के अंदर, दो साल के अंदर डबल कर लेंगे, थ्री टाइम्स कर लेंगे। जो चीज़ ये होती है ना, ये फिर पैसे इन्वेस्टमेंट नहीं होती, ये या तो गैम्बलिंग होती है या it's too good to be true कि अगर इस तरह की कोई चीज़ होती है। मैं तो कहता हूँ अगर कोई थर्टी परसेंट का भी आपको प्रॉफिट दे रहा है एनुअल एनुअल रेट के ऊपर, बल्कि मुझे आज कोई बता भी रहा था कि इस्लामाबाद के अंदर कोई कोई प्रॉपर्टी डेवलपर है जो आपको आपसे पैसे ले रहा है लेट से पच्चीस लाख रुपए। इनफैक्ट दुबई के अंदर भी इस तरह के केसेस हैं कि आपसे लेट से पच्चीस लाख रुपए ले रहे हैं और आपको तकरीबन कोई बीस परसेंट का फ़ायदा दे रहे हैं, रेंटल रिटर्न के अंदर बीस परसेंट देना शुरू कर देंगे अगले महीने से, जबकि वो बिल्डिंग तैयार नहीं हुई है। तो दिमाग के अंदर खुद ही आना चाहिए यार चीज़ कि ये ये पॉसिबल है ही नहीं। अगर लेट से मैं यूएई की बात करूं तो यूएई के अंदर अभी कोई एक कंपनी है जो ऑफर कर रही है आपको, लेट से हम हम हमारे पास गाड़ियों का एक बड़ा नेटवर्क है, बाइक्स का एक बड़ा नेटवर्क है जो कि डिलीवरीज कर रहे होते हैं, तो हमें उसके लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए। और वो इंसेंटिव क्या दे रहे हैं आपको कि आप दस हज़ार रुपये दें, दस हज़ार दिरहम दें, दस हज़ार दिरहम इन्वेस्ट करें उनके साथ और वो हर महीने पाँच सौ दिरहम आपको दिया करेंगे। तो अगर आप उसको कैलकुलेट करें तो पाँच सौ दिरहम अगर आप वो एक साल तक मिलते रहें पाँच सौ दिरहम, तो वो तो सिक्सटी परसेंट का रिटर्न हो जाता है। और दस हज़ार दिरहम साल के एंड के ऊपर आप उनसे रिटर्न ले सकते हैं, यानी कि दस हज़ार दिरहम आपको आपसे वो ले रहे हैं और आपको वो हर महीने पाँच सौ दिरहम दे रहे हैं, ठीक है ना। और उसके बाद यानी कि छः हज़ार दिरहम उन्होंने साल में दे दिया आपको, और उसके बाद वो दस हज़ार दिरहम वापस भी कर देंगे आपको साल के एंड के ऊपर एज इट इज़. मतलब वो जिस पैसों से उन्होंने बाइक खरीदी, वो बाइक खरीदने के बाद वो पैसे बगैर किसी डिप्रिसिएशन के वो वापस हो जाएंगे। मतलब कमाल है, और लोग उस पर यकीन भी कर रहे हैं। यानी कि आप ये सोचें सिक्सटी परसेंट आपको वो फ़ायदा दे रहा है, सिक्सटी परसेंट इन डॉलर टर्म्स या दिरहम टर्म्स आपको वो प्रॉफिट दे रहा है। ऐसा कहाँ हो सकता है? मैंने जिस बंदे ने मुझसे पूछा था मैंने उसको बोला यार आप ये सोचें ना कि वो पागल है वो कंपनी, सिक्सटी परसेंट आपको दे रही है तो बेहतर ये नहीं है कि वो फाइव परसेंट के ऊपर या फोर परसेंट के ऊपर या थ्री परसेंट के ऊपर बैंक से लोन ले ले। मतलब दिमाग में कुछ होना चाहिए ना, सोचना चाहिए बंदे को। तो इम्पोर्टेंट ये है कि अपनी अर्निंग्स आप अपनी रखें, इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर अपने जो एक्स्ट्रा पैसे हैं वो लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे लगा दें, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन सारे पैसे आपके अर्निंग से आएंगे। अब ये अर्निंग कहाँ से आ सकती है? अर्निंग आपकी जॉब से आ सकती है, अर्निंग आपकी बिजनेस से आ सकती है, अर्निंग्स आपकी जो स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट है उसके जो डिविडेंड्स हैं उससे आ सकती है, अर्निंग्स आपकी जो जो कोई प्रॉपर्टी है उसको रेंट पे दिया हुआ है उससे आ सकती है। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि पैसे लगाने के बाद जो स्टॉक्स के अंदर जो ऊपर नीचे जो प्राइसेस होंगी उससे आप अर्निंग करेंगे, वो अर्निंग नहीं होती है, क्योंकि वो बेसिकली आपके वो पैसे हैं जो किसी भी वक्त नीचे भी जा सकते हैं, तो वो एज सच आपकी कोई स्ट्रीमलाइन अर्निंग नहीं है। तो पॉइंट ये है कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स और सेविंग्स के ऊपर रिलाई नहीं करें, specially if you are in a young age, तो आप उसको कोशिश करें कि वो इन्वेस्टमेंट आप करते रहें और उससे डिविडेंड्स या रेंटल रिटर्न्स आप लेते रहें। लेकिन जो आपकी एक्चुअल स्ट्रीम है इनकम की, वो आपकी या तो जॉब होगी या बिजनेस होगा। तो आप इसको ये नहीं सोच सकते कि आपकी इन्वेस्टमेंट अगर हाँ तो या तो आपने ऐसी होना कि आपने कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट कर दी हो या आपने ऐसे छक्के मार दिए हो कि करोड़ों रुपए आपके पास हो, तो फिर तो कोई मसला नहीं है, फिर तो आप कुछ भी कर सकते हैं, आपके पास रेंटल रिटर्न भी आ सकता है, आपके पास डिविडेंड इनकम भी आ सकती है, आपके पास फिक्स इनकम के रिटर्न भी आ सकते हैं। लेकिन जब आपके पास एक जॉब है और जॉब में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं स्टॉक्स के अंदर और उस पैसों से आप ट्राई करेंगे कि भाई अब मैं इससे अमीर होता हूँ उन पैसों से, वो ऐसा नहीं हो सकता। तो आपको अपनी जो इनकम है उसको कॉन्स्टेंटली बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। मैंने इसके ऊपर बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, पैसिव इनकम के ऊपर भी बनाई है और कैसे आप नॉर्मली अपनी जो फ्रीलांसिंग स्किल्स हैं वो इंप्रूव कर सकते हैं उसके ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाई हैं, उसको आप जाके देख सकते हैं। बाय द वे, पैसे बनाने का एक और अच्छा तरीका ये है कि आप अपने बैंक को ज़रा सही से टाइट करके रखें। उस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी, यहाँ पर उस वीडियो का लिंक है। बैंक्स को किस तरह से आपको टाइट रखना है, किस तरह से उनको वेट करना है बैंकिंग उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करने से पहले। इसके अलावा मैंने एक ये वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि दस हज़ार रुपयों को पर मंथ आप अगर इन्वेस्ट करें तो कैसे करोड़ों रुपए बन सकते हैं। तो वो उस वीडियो को भी जाके देखें। कैसी लगी वीडियो मुझे प्लीज़ बताइएगा। Thanks for watching the video, bye bye.